नमस्कार बहुत स्वागत है आपका One India हिंदी में आज 17 सितंबर है साल के 9 महिने का ये 17 दिन इतिहास में अपनी एक खास जगहा रखता है आज के दिन देश दुनिया में कई ऐसी घटनाएं हुई थी जो से जानना आपके लिए बेहद जरूरी है तो आईए नज़र डालते हैं आज के इतिहास पर आज ही के दिन यानी 17 सितंबर 1948 में हैदराबाद रियासत का भारत में विले हुआ हलाकि हैदराबाद को भारत में शामिल कराना इतना आसान नहीं था और काफी चुनोतियों का सामना भी करना पड़ा भारतिय सेना की इस कारवाई को आपरेशन पोलो को नाम दिया गया 17 सितंबर 1976 में नासा ने सारवजनिक रूप से अपने पहले स्पेस शटल का खुलासा किया स्पेस शटल मानव समेद या रहीद उग्र है या तयात प्रणाली को कहा जाता है ये शटल पुन्हा प्रियोगनिय यान होता है और इसमें कंप्यूटर डेटा एकत्र करने और संचार के तमाम यंत्र लगे होते हैं अंतरिक्ष शटल को स्पेस क्राफ्ट भी कहा जाता है कि इन्तु ये अंतरिक्ष यान से भी होते है अंतरास्ट्रिय ख्याती प्राप्त भारतिय चित्रकार मकबूल फिदा हुसैन आज ही के दिन 17 सितंबर 1915 में महारास्ट्र में जन में थे मकबूल फिदा हुसैन ने फिल्मों के बैनर, पोस्टर और होर्डिंग्स बनाकर चित्रकारी के दुनिया में कदम रखा था 1955 में उन्हें कला के शेत्र में आविश्वस्निय सहयोग देने के लिए पदम श्री का पुरुसकार दिया गया आज ही के दिन 17 सितंबर 1950 को भारतिय राशनिता और वर्तुमान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का जन्म हुआ था आज प्रधान मंत्री 71 साल के हो गए है पियम मोदी स्वतंत्र भारत के पंद्रवे प्रधान मंत्री है फिलहाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ